हमारे गोरा में साबुन आता है लक्स, लाइफ बॉई, लिर्ल, रेक्सोना, पियर्स, कैमे, टामलिफ, जॉनसन एं जॉनसन बगरा बगरा यह सब साब क्यों खरीटते हैं, एक बार बैने एक भाई से पूचा कि लग्स से क्यों रहाते हो, जिन लगा माधूरी देख्षित कहती है एक दूसरे से पूछा कि तुम क्यों लगाते हो कि हिमा वान नहीं कहते है तो कभी मादूरी दिख्षित और हिमा मालनी या कोई भी हिरोई लक्स से नहीं नहाती सादूं से नहीं नहाती तो आप पूझें यह मुझको बहिमा लोगा मुझको पता चला अभी कुछ दिन पहले दंबई में मेरा एक व्याख्यान हुआ था जुहू में और जुहू वो जगह है जहां हिंदुस्तान के यह फिल्मी हिरो हिरो इन जादा रहते व्याख्यान कैसे हुआ एक कोई फिल्मी ह है उनका नाम है धर्मेर उन्होंने मेरे व्याख्यान के कैसेट सुने मेरे व्याख्यान के कुछ दस कैसेट पिकले हैं तो उन्होंने सुने और उन्होंने तुरम फोन किया कि मैं राजीव दिख्शित से बात करना चाहता हूं मैंने का मैं बोल रहा हूं किया आपके दस कैस नहीं लेता कभी व्याक्ष्यान के लिए अच्छा फिर तो मुझे खुशी आप आईये मैंने का जबूर आउगा एक ही शर्थ है कि जितने फ्रीनी हिरो हिरो इने उनको सब को बुलाईये जादा से जादा तो नहीं को शुच करता हूँ तो क्या हुआ उनका एक बंगला है लोगाला में पूना और बंबई के बीच में वहां उन्होंने व्याक्ष्यान रखा मैं गया जादा लोग तो नहीं आए कुछ 25-30 लोग आए उनके बीच में बीटिंग हुई बात्चित हुई बहुत सारे सवाल पूचे जब खतन हो गए सवाल तो मैंने उनसे का अब मेरे एक सवाल पूछो है कएयर ही था मालनी को क्ग मीनगे मुझे बताओ कि लख से नहाथी हमसी नहीं हुए ठैने से नहाथी हमसी हो ठाफ मारत कर लाप बिए है तो प्यान लगे नहाथी तो रोज beetje है boy वह ने का फिर थे तो इन्होंने बताय चले के आठे में मलाई डालके नहाती है पुम यह नहीं तो कुरसी खबरे में पढ़ जाए जो आप ये जान लीजिए, कोई भी फीनी हिरोईन सबों से नहीं नहाती है। क्यों? उसका कारन है। जितने साबोन हैं वो बनते हैं कास्टिक सोडा से। और कास्टिक सोडा शरीन की दचाके लिये बहुत खराब होता है। और आप ये चाहना के प्रयोग करिए, साफुन से नहाईए, नहाने के 20 मिनट के बाद जब आपका शरीर सुख जा, तो नहाने से ऐसे लाइन कीचे, सफेज रंटी लाइन कीचे, और आरज कल ठंडी का देना, साफुन से नहाईए, 10 मिनट बाद आपका पूरा चहरा सफेज स best quality है मुलतानी मिट्टी मिलती है अभी भी इस देश को खरीद लाइए बागार से क्या करें उसका मुलतानी मिट्टी को दही में डाल दीजे रात को या दही की टाप में डाल दीजे सबेरे तक एक दब मुलाइम हो जाएगे उसको पेस्ट बनाईए शरीर पर ऐसे ही लगाईए जैसे साबून लगाते है और नहा लिए गरम पानी से एक दम फ्रेश हो जाएंगे आप दूसरा तरीका चमे का आता माने बेसन उसमें मलाई मिलाईए पेस्ट बनाईए उसको रगडिया और उससे नहाईए तीसरा तरीका आप जो है अपने घर में ले आईए मसूर की दाल का आता मसूर की दाल होती है उसको पिसलाईए उसका आता बनता उसमें शहद मिलाईए मद मिलाईए और उसका पेस्ट बनाके उससे शरीर को लगाईए और गरम पानी से नहाईए आपकी स्किन एक बन साफ्ट हो जाएगा चौता तरीका मुंतानी मित्टी लीजिए अरीठा का पाउडर लीजिए शीका का पाउडर लीजिए कीमा को बराबर बराबर मात्रा में मिलाईए बिब्बे में बंद करके रखिए एक साल तक इसका कुछ नहीं बिगड़ता नहाने के बीस मिनट पहले एक चमच पाउडर एक गिलास पानी में डाल लीजिए और उस पानी से तहले शरी के बाल धोलीजिए आपके बाल टूपना बंद हो जाएगे और फिर उसी पानी से शरीर से नहा लीजिए आप कोई साबुन लगाने की कभी जरूरती महसूस नहीं हो और आपको मैं बता हूँ सबसे अच्छा आपके यहां अकोला में गाय के गोबर से एक साबुन बनता है और गाय के गोबर से जो साबुन बनता है पिछली बार में आया था यहां से खरीब के ले गया था और मैंने मेरे सब दोस्तों को दाटा मैंगी नहता हूँ मैं आपको सच बता हूँ कि उस साहुन से नहाने के दस मिनत के बार शरीमना से खुश्मू निकलती है पिर एक दिन मैंने पुराने कुछ गरंट खोजे तो मुझे पता चला कि हिंदुस्तान में जब यग किया जाता था तो किसी भी राजा को यग करने से पहले गोगर से इसनान करना ज़रू भी होता था बग्लान राम में भी यही किया था जब भग्वान राम ने यग्व किया तो गोवर से इसनान किया था तब यग्व करने के लिए बैठ आई थे तो शास्त्रों में इसका वरनन है और गोवर से इसनान करना बहुत उंची बात है आपके घर में अगर देसी गाया है तो उसके गोगर से आप सीवे इसनान कर सकते हैं नहीं है तो आपके अकोला में बनता है इतना अच्छा साबुन और अगर आप वो खरी देंगे तो पैसा कहा जाएगा अकोला का पैसा यही रहे बाता है और वो साबन यहां के किसी गोशाला में बनता है तो आपका दिया गया पैसा जाएगा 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 गोशाला में जाने बाद उस गोशाला को चलाने वाले कुछ भाईयों को रोजगार मिलेगा और मेरी तो कल्पना है कि ऐसी गोशा लाँ गाँ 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 गली गली घर गर मा खुल जा और उनमेंसे ये बोगर निकलेगा, साबून भी बनेगा, दूद बनेगा, गी निकलेगा, क्या क्या नहीं होगा पूरे हिंदुस्तान की अर्थ में वसका बदल सकती है तो आप ये फाल्तू के साबुन खरीदना बंद करिये मुल्तानी मिट्टी से नाईए, अरीधा, शीकाकाई, मुल्तानी मिट्टी के पाउडर से नाईए या फिर च़ने के आपे से नाईए, या फिर आपके गहा वंगा गोरस का सबो गोरस सहब बनता उससे नहाई हिए हिंदुस्तान का हर साल हम सैक्रों करूर रुपया बचा सकते ये मेरा आप से छोटा साने गेना है